हेलो स्टूडेंट्स, लास्ट वीडियो में हम पढ़ रहे थे आपकी हिंदी व्याकरण का पाठ ग्यारह कारक। ओके, तो कारक में हमने कारक की परिभाषा पढ़ी थी और कारक का शाब्दिक अर्थ भी पढ़ा था और कारक के भेद पढ़े थे। कारक के आठ भेद होते हैं। ओके, आज हम उसके क्वेश्चन आंसर करते हैं। ओके, एक्सरसाइज कंप्लीट करते हैं हम। चलिए देखिए, का नंबर दिया है, दिए गए प्रश्नों के उत्तर दो। ओके, यहाँ दिया फर्स्ट क्वेश्चन, कारक किसे कहते हैं? तो इसका उत्तर आपको यहाँ से लिखना है। देखिए, कारक वाक्य में प्रयुक्त संज्ञा का सर्वनाम शब्दों के साथ क्रिया का संबंध कारक कहलाता है। ओके, तो आपको यहाँ से ये देखिए टिक कीजिए, यहाँ से आपको यहाँ तक आपको लिखना है फर्स्ट का आंसर। ओके, चलिए नेक्स्ट देखिए, कारक के कितने भेद हैं, नाम लिखो। तो कारक के आठ भेद हैं, यहाँ से लिखिएगा आप, कारक के आठ भेद होते हैं। नाम दिए हैं देखिए यहाँ, कर्ता कारक, ये फर्स्ट, कर्म कारक, सेकंड करण कारक, थर्ड संप्रदान कारक, फोर्थ अपादान कारक, फिफ्थ संबंध कारक, सिक्स्थ अधिकरण कारक, सेवेंथ एंड संबोधन कारक, एट। तो ये हुए आठ कारक। ओके, आपको पहले लिखना है यहाँ से कारक के भेद, उत्तर डाल के सेकंड का कारक के भेद, फिर लिखिएगा उसी के आगे कारक के आठ भेद होते हैं और नीचे से वन नंबर टू नंबर ऐसे डालकर आपको इनके आठ भेद के नाम लिखने हैं। ओके स्टूडेंट्स, चलिए नेक्स्ट देखिए, रिक्त स्थानों की पूर्ति करो। तो यहाँ देखिए फर्स्ट है राधा डैश खीर खाई, तो यहाँ में या ने, तो राधा ने क्या आएगा यहाँ पर, राधा ने खीर खाई। ओके, नेक्स्ट देखिए, राम डैश श्याम डैश बहुत गुस्सा आ रहा था। ओके, तो राम को, को पर टिक कीजिए, राम को, यहाँ लिखिए को, राम को श्याम पर, श्याम पर बहुत गुस्सा आ रहा था। नेक्स्ट देखिए थर्ड नंबर, शालिनी रश्मि डैश उपहार लाई। तो शालिनी रश्मि के लिए उपहार लाई। Okay, now next fourth number, Seema dash पौधों डैश पानी दिया। तो ब्लैंक्स में क्या आएगा, सीमा ने, सीमा ने पौधों को पानी दिया। सीमा ने पौधों को पानी दिया। ओके, यस। Now next देखिए, ग नंबर मिलान करो, मैच करना है हमें। करण, करण कारक में क्या आता है उसकी विभक्ति चिन्ह करण में, तो हमें करण को यहाँ से मैच करना है से। ओके, करण से। नेक्स्ट है संबंध, संबंध का आएगा का या की से। नेक्स्ट है कर्म, तो कर्म का आएगा को, आ नंबर से मैच करना है। नेक्स्ट है संप्रदान, तो संप्रदान का आएगा ये बा नंबर से मैच करना है को या के लिए। फिर नेक्स्ट है संबोधन, संबोधन देने के लिए हम क्या करते हैं ये दा नंबर हे। ओके ओके, ये मैच हो गया। जब तक आपको ये विभक्ति चिन्ह याद नहीं होंगे तब तक आप ये मैच नहीं कर सकते, इसलिए आपको विभक्ति चिन्ह याद करना है। ओके ओके, सुनाओ यार होमवर्क टाइम। आप यहाँ एस डब्ल्यू डालिए। ओके, देखिए अब यहाँ पर क्या करना है आपको, दी गई तालिका को पूरा कीजिए। यहाँ पर कारक दिए हैं एक साइड पे, एक साइड एक कॉलम पे चिन्ह दिए हैं और यहाँ पर उनके उदाहरण, चाहे तो आप अपने से बनाकर भी उदाहरण लिख सकते हैं या फिर आप बुक से, बुक की हेल्प से आप यहाँ पर एग्जाम्पल लिख सकते हैं। ओके, अब देखिए कर्ता, तो इसका विभक्ति चिन्ह क्या है, कर्ता ने। ओके, फिर कर्ता के बाद कौन सा कारक आता है, टेल मी। कर्ता के बाद कर्म, कर्म के बाद करण। ओके, वैसे ही आपको जो ब्लैंक्स दिए हुए हैं उन ब्लैंक्स को फिल करते हुए यहाँ पे आपको एक साइड कारक लिखने हैं, यहाँ पर उनके विभक्ति चिन्ह भी लिखने हैं। ओके, और यहाँ पर एग्जाम्पल लिखने हैं। Okay, so now your homework. Okay students, okay, so now complete your homework and fair notebook. Okay, okay students, bye bye, good day.